ये क्वेश्चन NCERT में नहीं है, लेकिन इसको फिर भी हम समझेंगे। What is eV? जो eV हमें बहुत जगह दिखता है, electron Volt, ये है क्या चीज़? मान लो हमारे पास इस तरीके से एक सेटअप है जहाँ पर हमने एक वैक्यूम चेम्बर बनाया हुआ है। यहाँ पर एक मेटल है जिसको बहुत ज़्यादा गर्म किया हुआ है, इतना गर्म किया हुआ है कि वहाँ से इलेक्ट्रॉन फ्रीली निकल सकते हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। अब हमने यहाँ पर एक 500 वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस भी लगा दिया है, तो यानी कि ये वाली जो प्लेट है वो प्लस 500 वोल्ट पर होगी। अब इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, इलेक्ट्रॉन हायर पोटेंशियल पर जाने की कोशिश करता है क्योंकि वो एक नेगेटिव चार्ज है, तो इलेक्ट्रॉन्स इस तरफ फ्लो होने लगेंगे। जब इलेक्ट्रॉन्स इस तरफ फ्लो करेंगे तो उनके ऊपर कुछ काइनेटिक एनर्जी वो गेन कर लेंगे, उनकी एनर्जी बढ़ती जाएगी। तो यहाँ से यहाँ तक इलेक्ट्रॉन के पहुँचने में इलेक्ट्रॉन कुछ काइनेटिक एनर्जी गेन करेगा। वो काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी? काइनेटिक एनर्जी गेन को हम लिख सकते हैं चार्ज इनटू पोटेंशियल डिफरेंस। और ये जो एनर्जी आएगी, अगर सभी वैल्यूज़ हमने एसआई यूनिट में रखी है तो इसकी यूनिट भी आ जाएगी एसआई यूनिट, जो कि एनर्जी की एसआई यूनिट होती है जूल। इसको हम कैलकुलेट करें, क्यू की वैल्यू होती है one point six into ten raise power minus nineteen coulombs. Delta V दिया हुआ है 500, इसको आप कैलकुलेट करोगे तो आ जाता है eight into ten raise power minus seventeen joule. अब एक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी, वो छोटी सी एनर्जी होगी क्योंकि छोटा सा तो उसका चार्ज था, बहुत ही छोटी सी वैल्यू आई है, लेकिन इसको बार बार लिखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो सोचा कुछ एक ऐसी नई यूनिट बना दी जाए जो इलेक्ट्रॉन्स की दुनिया में जब हम मेजरमेंट्स करें तो हमारी लाइफ को आसान बना दे। तो हमने सोचा एक काम करते हैं, इस चार्ज को हम ई ही लिख देते हैं क्योंकि वो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है जो कि एक फंडामेंटल चार्ज है, और फिर हम 500 वोल्ट लिख देते हैं। अब इसी को रिप्लेस कर दो तो ये हो जाता है 500 eV, 500 electron volt. ये eV हमारी एक नई यूनिट बन जाती है जिसको हम काफ़ी ज़्यादा इस चैप्टर में, आने वाले चैप्टर्स में यूज़ करने वाले हैं। तो एक बार फिर से देखते हैं, 1 electron Volt कितना होगा। पहली बात तो 1 electron Volt देख के लगता है वोल्टेज की यूनिट है, नहीं, ये एक एनर्जी की यूनिट है। 1 electron Volt की वैल्यू हो जाएगी 1 इलेक्ट्रॉन को 1 वोल्ट से एक्सेलरेट कर दो, जैसे यहाँ पर 500 वोल्ट से एक्सेलरेट किया था, हम 1 वोल्ट से एक्सेलरेट कर देंगे तो वैल्यू आ जाएगी 1.6 into ten raise power minus nineteen, जो कि इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, मल्टीप्लाइड बाय 1 वोल्ट इतने जूल्स, यानी कि 1.6 into ten raise power minus nineteen joule. 1 electron volt is equal to इतने सारे जूल्स। इसी तरीके से हम उल्टा भी कन्वर्ट कर सकते हैं, 1 joule is how many electron volts. तो 1 को आप इसको नीचे ले आओगे, डिवाइड कर दोगे तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, इसकी वैल्यू आ जाती है 1 divided by 1.6 into ten raise power minus nineteen. इसको कैलकुलेट करोगे तो वैल्यू आ जाएगी 6.25 into ten raise to power eighteen electron volt. In values को याद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कॉन्सेप्ट समझ में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हे हे, आप लोग को ये वीडियो पसंद आया तो फिर लाइक कर दो यार, कमेंट कर दो, कुछ भी शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है करो। और आपके काम के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, notes डाउनलोड कर लो, अगर हमारी ऐप है तो वो भी डाउनलोड कर लो। साथ में प्लीज़ crashup को सपोर्ट करो। यहाँ पर या यहाँ पर कहीं पर एक क्यू आर कोड है, उसको स्कैन करके आप यूपीआई से डायरेक्ट डोनेट कर सकते हो, या फिर crashup@upi पर डोनेट कर सकते हो। Patreon, PayPal, जो भी है यहाँ पे सब दिख रहा होगा इन्फॉर्मेशन। Just support Crashup. वो।